हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel Tech Solution gaming में। आज हम बात करने जा रहे हैं optical line termination means OLT। तो आज OLT में डिफ्रेंशिएट करेंगे EPON और GPON OLTs क्या होते हैं और उसमें कौन से ONT and ONU support करते हैं EPON और GPON में, दोनों को जो है कंपेयर करेंगे कि किसमें कौन सा सिस्टम जो है फिट बैठता है और आपको बता देंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कैसे करना है। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ऑप्टिकल लाइन टर्मिनेशन OLT जो कि Syrotech का है और इसमें जो है चार पोर्ट पॉन मॉड्यूल OLT है। मीन्स यहाँ पे जो है चार मॉड्यूल पोर्ट नेटवर्क कार्ड जो है लग सकते हैं। जैसे कि एक यहाँ पे लगा हुआ दिख रहा है आपको, वैसे ही यहाँ पे तीन और लग जाएंगे, ठीक है। तो ये चार पोर्ट वाला है। ऐसे ही दो पोर्ट वाले भी आते हैं, छः पोर्ट वाले भी आते हैं और सोलह सत्रह पोर्ट वाले भी आते ही आते हैं। तो ये चार पोर्ट वाला है, तो इसमें जो है एक पोर्ट में जो है कितने कनेक्शन दे सकते हैं, साठ कनेक्शन दे सकते हैं। तो सभी में जो है एक एक करके साठ साठ कनेक्शन दे सकते हैं। पर बेसिकली मैं बता दूं आपको पचास कनेक्शन जो है देने चाहिए ताकि जो है स्पीड अच्छी रहे, वरना अपन ज़्यादा कनेक्शन देंगे तो जो है अच्छा नहीं होगा नेटवर्क का काम और बिगड़ जाएगा पूरा सिस्टमेटिक वे में। ओके, तो ये जो आपको दिख रहा है पॉन मॉड्यूल, इसको बोलते हैं पॉन मॉड्यूल। ये आपका लगा हुआ पॉन मॉड्यूल, ठीक है। इसी से जो है ये जो पॉन मॉड्यूल है ये जो अपना ONU या ONT से कनेक्ट होता है डायरेक्ट। ये जो वायर जा रहा है ना, यहाँ से जाते हुए स्लिप्टर में होगा, स्लिप्टर से जो डिवाइड होंगे कनेक्शन सभी में, और जितनी भी ONU वहाँ पे जाके डायरेक्ट कनेक्ट होगा इसी पोर्ट से। एक और पॉन मॉड्यूल दिख जाएगा आपको। तो यहाँ पे आपको क्लियर वे में आपको बता देता हूँ, जैसे कि आपकी चार दिख रहे हैं पॉन, ये लिखा हुआ ना ग्रीन कलर में पॉन एक दो तीन चार, तो यहीं पे जो है पॉन मॉड्यूल जैसे एक ये लगा हुआ है, ऐसे यहाँ पे एक दो तीन, तीन और लग जाएंगे। तो यहाँ पे हमें जो है एक से जो है सिक्सटी कनेक्शन जो है बांट सकते हैं सभी में, ठीक है ना। जैसे कि आपको दिख रहा होगा ये Syrotech का एक पॉन मॉड्यूल, उसको नेटवर्क कार्ड भी बोलते हैं बेसिकली। और ये कॉपर वाला है, ये फाइबर वाला नहीं है, ये कॉपर वाला है। फाइबर वाला भी दिखाता हूँ आपको। सिक्सटी कनेक्शन दे सकते हैं एक पॉन मॉड्यूल पे। ये जो है फाइबर वाला है, तो यहाँ पे जो देख सकते हैं फाइबर वाले पॉन मॉड्यूल, जिसमें कि आप फाइबर कनेक्शन भी दे सकते हैं इसी में केबल लगा के फाइबर वाली। और ये जो इसका स्ट्रक्चर है, जैसे कि बात करते हैं पॉन, पॉन जो है आपके गीगाबिट पे भी हो सकता है और एथरनेट पे भी हो सकता है। तो इसके बारे में अपन डिटेल में भी बताते हैं कि आपको EPON और GPON क्या है और कौन सा लेना चाहिए। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मैंने Syrotech का जो है एक EPON OLT के बारे में और GPON OLT के बारे में बताया है कॉन्फ़िगरेशन कि उसमें कितना होता है बेसिकली। तो EPON और GPON, ओके, तो EPON और GPON के बारे में आज हम बात करेंगे कि ये होता क्या है। तो जैसे कि आपको दिख रहा होगा EPON Ethernet passive optical network, EPON का फुल फॉर्म होता है Ethernet passive optical network, okay. और वहीं पे जो GPON का होता है उसका होता है गीगाबिट पैसिव ऑप्टिकल नेटवर्क। तो दोनों को कंपेयर कर लेते हैं कि दोनों में क्या अंतर है, ठीक है। तो चलिए फिर यहाँ पे देखते हैं EPON। EPON होता है अपना एथरनेट प्रोटोकॉल और GPON होता है अपना गीगाबिट प्रोटोकॉल।
यहाँ पे जो स्लिपटन रेशियो दे रखा है वन बाई सिक्सटी फोर दे रखा है और यहाँ पे जो क्या है one by one twenty eight ratio आपका होता है। तो दोनों की जो रेंज होती है वो दोनों की ट्वेंटी किलोमीटर ही होती है दोनों की, उसमें कोई अंतर वाली बात नहीं है। अपलिंक और डाउनलिंक में जो है दोनों में अंतर होता है। जैसे कि अपलिंक जो होती है इसकी one point two five gigabits per second होती है और डाउनलिंक भी उतनी ही होती है। और जीपॉन में जो है आपको मिल जाएगी uplink 1.25 gigabit same as EPON, but downlink जो है वो ज़्यादा रहती है इसमें 2.5 गीगाबिट्स पर सेकेंड। ओके, तो इसमें डाउनलिंक बहुत ही ज़्यादा होती है और ये अच्छा भी होता है, फास्टर होता है और इसमें जो लेजर स्पीड रहती है वो ठीक रहती है, सिक्योरिटी भी ठीक रहती है। इसमें जो अपने मोर सिक्योर और फास्टर होता है। और ये जीपॉन जो है वो काफ़ी महंगा आता है, कॉस्टली होता है। और वहीं पे जो EPON है ये सस्ता पड़ जाता है आपको, बेसिकली तीस हज़ार के अंदर आपको जो EPON जो फोर पोर्ट वाला में जो मैंने दिखाया था अभी वही आपको पड़ जाता है। चलिए आपको पूरी बता देंगे डिटेल में आगे जाके कितना पड़ेगा आपको, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं और आगे। तो ये देख लीजिए आप यहाँ पे एक और कैटेगरी का जो चार्ट है वो भी देख सकते हैं। इसमें भी मैंने वही चीज़ बताई है, अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम प्रोटोकॉल। इसमें जो अपना एथरनेट, इसमें जो है गीगाबिट और ये इसकी जो स्पीड वगैरह मैंने आपको बताई उसमें बता चुकी है पहले से। आप इसको भी दोबारा पॉज करके अच्छे से देख सकते हैं। इसमें देखो यूज़र लिखा है, ये भी वही है। यहाँ पे बी पॉन भी ऐड हो गया है, बी पॉन भी होता है, जैसे EPON होता है जी पॉन वैसे बी पॉन होता है, पर बेसिकली EPON और जी पॉन ही चल रहा है आजकल B S N L F T T H में। तो यहाँ पे आ जाते हैं, आपको एक्सप्लेन करते हैं कि ओ एल टीज़ जो है कैसे वर्क करते हैं और किस का कनेक्ट होता है। तो कैसे क्या कनेक्ट होता है, जैसे कि आप I P backbone समझ लो, तो I P backbone अपने सर्वर को समझ लियो। तो ये जो अपना सर्वर है, तो सर्वर से जो एक राउटर कनेक्ट होगा, राउटर से जो है एक और जो है एग्रीगेशन जो स्विच होते हैं वो कनेक्ट होंगे। ये जो है मल्टीपल स्विच रहते हैं, इसमें से जो है आप जितनी चाहे उतने ओ एल टी जो कनेक्ट कर सकते हैं, इसमें भी लिमिट रहती है। तो जैसे कि यहाँ से दो ओ एल टी कनेक्ट है, एक ओ एल टी वन, एक ओ एल टी टू, ठीक है। अभी ओ एल टी टू से अभी कुछ नहीं दिखा रहे हैं, ओ एल टी वन से ही बताते हैं आपको क्या क्या कनेक्ट है। तो ओ एल टी वन से जो है आपके ओ एन यूज़ कनेक्ट है। O N Us means O N T O N Us. अगर आपका जी पन हुआ ओ एल टी तो ओ एन टी हो जाएंगे, और वो हो जाए तो अगर हाइब्रिड है तो फिर तो कोई बात बड़ी वाली बात है ही नहीं। तो यहाँ पे देखा है ओ एल टी वन, तो यहाँ पे O N U one, O N two, O N T three, ऐसे आप जितने भी कनेक्शन देंगे उन सभी को ओ एन यू यहाँ से कनेक्ट रहेंगे, ठीक है। और इसी से जो है आपका कनेक्ट होगा ओ एन यू से अपनी वॉइप और डाटा। डाटा मीन्स अपना इंटरनेट, और ये वी ओ I P means अपना टेलीफोन सर्विस जो होती है वो इसी से अपने ओ एल टी स्विच से कनेक्ट होती है ओ एन यू के थ्रू। और इसी से जो है आप कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे O N U thirty two, O N U thirty two का मतलब ओ एन यू थ्री है, ऐसे वन टू थ्री फोर करके O N U thirty two हो, जिसमें कि अपन ने सेटअप बॉक्स का भी दे रखा है, मीन्स अपन टी वी जो कनेक्शन है वो भी चला सकते हैं इसी ओ एल टी के थ्रू से, ओ एन यू की मदद से, I P V V box से। ये जो है ओ एल टी को जो है वीडियो सर्वर से जो है कन्वर्ट कनेक्ट करना पड़ेगा आपको, वो भी उसमें होता है एक और पोर्ट, ठीक है। तो ये आपका बेसिक स्ट्रक्चर था, आप समझ गए होंगे नेटवर्क का कि कैसे होती है नेटवर्क का डाटा, वॉइस और वीडियो वगैरह, ठीक है। और आगे चलते हैं, फिर देखते हैं और आगे क्या है।
तो यहाँ पे जो है आप एक और चार्ट दे सकते हैं, यहाँ पे भी वही सेम प्रोसेस बताया गया है, जैसे कि अपना I P भी ले लिया अपन ने, तो यहाँ से डायरेक्ट अपना एक OLT कनेक्ट है, OLT कनेक्ट है, OLT से जो अपना कनेक्ट है एक वीडियो सर्वर, ठीक है। वीडियो सर्वर में बेसिकली जैसे कि आपको कैमरा यूज़ करना है तो यहाँ से अपन जो है जैसे कि अपना BSNL एक्सचेंज है वहाँ पे एक वीडियो सर्वर रख सकते हैं जिसमें कि हार्ड ड्राइव वगैरह सेटअप वगैरह सब कुछ जमा सकते हैं। तो जो अपने जो कैमराज होते हैं तो कैमरा का अपन बाई चांस अपन को सिस्टम अपने घर पे नहीं रखना है स्टोरेज, तो अपन डायरेक्ट जो है एक्सचेंज पे जो अपनी वीडियो सर्वर रहता है वहाँ पे स्टोर कर सकते हैं, वहीं से अपन देख सकते हैं OLT के थ्रू, ठीक है ना। तो ये देखिए OLT के थ्रू यहाँ से कनेक्ट रहेगा सिंपली, और कुछ नहीं है, और ONU के थ्रू ही कनेक्ट होगा। तो जैसे ONU है, जैसे कि अपना ये कैमरा है, कैमरा का सेटअप बॉक्स है एक, तो कैमरा का सेटअप बॉक्स डायरेक्ट यहाँ से OLT से डाटा लेगा इस वीडियो सर्वर से। जैसे क्लाउड होता है ना सिस्टम, क्लाउड सिस्टम टाइप ही यही है और कुछ नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे वही सिस्टम है आपका ONU कनेक्ट है, ONU से आपकी वीडियो और एथरनेट वगैरह जितनी भी आपका काम होता है, डाटा वॉइस सभी वैसे के वैसे चलते हैं, ठीक है ना। वैसे यहाँ पे OLT वन का पता रखा है। तो ये चार्ट आपने देख लिया, अच्छे से समझ लिया, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको समझने में, आगे दिक्कत की बात इसमें कोई भी नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जितनी भी ये कंपनीज़ दिखा रहा हूँ मैं, ये सारी जो है OLTs और नेटवर्क कार्ड स्विचेस बनाती हैं। तो आप यहाँ से देख सकते हैं जैसे कि अपनी एल्फिनो हो गई, Syrotech हो गई, ऑप्टीलिंक हो गई, टीपी लिंक हो गई, यूनिवे हो गई, हुआवे हो गई, टेंडा हो गई, ठीक है। ये सारी कंपनीज़ जो हैं बनाती हैं अपनी स्विचेस। जैसे कि ये Syrotech का, वैसे ही DBC का भी आता है, ऐसे ही जितने भी कार्ड्स हैं, नेटवर्क कार्ड्स जितने भी हैं वो सब आते हैं इन कंपनी के। चलिए फिर देख लेते हैं आगे। तो चलिए फिर प्रोडक्ट के पास आ जाते हैं। जैसे कि ये प्रोडक्ट है जो कि मेरे पास है अभी बेसिकली, तो ये अपना है Syrotech का four port layer three O L T, जिसकी प्राइस अभी इसमें जो खा रहा है तीस हज़ार मान के चलिए, तीस हज़ार में आपको आराम से ये मिल जाएगा। एप्लीकेशन इसकी FTTH है, होम सर्विस वाला, और Syrotech का बैंड है। इसकी जो नेटवर्क स्पीड है वो एक हज़ार एम बी पी एस है, ठीक है ना, एम बी पी एस आप उसको समझ रहे हो ना, M B P S. And area network type metro ethernet, और इसका जो कलर है वो ऑरेंज ग्रे, और ये जो है कॉपर और फाइबर पे दोनों पे वर्क करता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें, ठीक है। ऑप्टिकल टर्मिनल यूनिट। और एप्लीकेशंस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे अपनी प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन में एप्लीकेशन में अपना वही है, सेम बिल्कुल वही बिल्कुल है, उसमें कुछ अंतर वाली बात नहीं है। यहाँ पे आपको यहाँ पे एक मटेरियल मिल जाता है फोर पोर्ट OLT, तो इसमें चार पोर्ट मैंने आपको बताया था, ये चार पोर्ट है, हाँ, तो यहाँ पे अपना चार पोर्ट है, वन पीस। और तो यहाँ पे आपके प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन मिल जाता है। तो Syrotech four port layer three G PON O L T main interface, इसमें जो है आपको पोन के चार पोर्ट मिल जाएंगे। जी पोन जो होते हैं अपने four G E S F P means अपने जो फाइबर वाले हैं स्लॉट्स, इसमें मिल जाएंगे आपको। और four G E T X और F C U combo ports भी आपको इसमें मिल जाएंगे। जिसकी ब्लैक प्लेन जो स्पीड है वो आपकी one twenty eight G B P S, flash इसमें सोलह है, और ये मेमोरी इससे आपको मतलब नहीं रखना है, ठीक है, ये मैं आपको बता देता हूँ।
अगला आ जाता है Syrotech के EPON एट्रीब्यूट्स। तो EPON वाला जो है बेसिकली आपको मैंने बताया था आई ई ई पे वर्क करता है और कुछ नहीं है, सिंपल है, इसमें कुछ नहीं है और बाकी आप पॉज करके उसको पढ़ सकते हैं। तो ये जो है पूरा इंटरफेस मिल जाएगा आपको। तो इसको भी जो है आप पॉज करके एक बार में आप पूरी डिटेल्स उसको जो है ले सकते हैं स्क्रीनशॉट करके, और आप इसके अगर आपको बाय करना है तो उसको बाय कर सकते हैं, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी आपको मिल जाएगा अवेलेबल बहुत ही आसानी से। तो चलिए बात कर लेते हैं ONU और ONTs में, जो कि आपके यूज़ होंगे OLT, EPON और GPON में। दोनों में आपको बताऊंगा कि कौन से दोनों में आपके यूज़ होंगे। तो बेसिकली ये जो कंपनीज़ हैं ये जो बनाती हैं आपके मॉडम्स ONT, ONU दोनों ये बनाती हैं। तो जैसे कि ये Syrotech का आपको दिख रहा है एग्जाम्पल, ये Syrotech का हो जाएगा, ऐसे एल्फिनो का होगा, टेंडा, ऑप्टीलिंक, टीपी लिंक, यूनिवे, DBC, जितनी भी हुआवे, इन सभी कंपनीज ने जो है बनाती हैं। तो इनकी भी आपको दिखाऊंगा वन बाई वन की आपको कौन से जो प्रोडक्ट हैं वो आपको मिल जाएंगे इनके ऊपर। तो सबसे पहले जो है एल्फिनो का जो मैंने आपको प्रोडक्ट दिखा रहा हूँ एक, तो ये जो है GPON OLT पे वर्क करता है। EPON वाले भी आते हैं, GPON वाले भी आते हैं। तो आप इसको GPON OLT पे ये वर्क करता है, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, तो आप इसको देख सकते हैं। इसको पॉज करके आप जितनी भी स्पेसिफिकेशन है पढ़ लीजिए, मैंने सिर्फ आपको तो नहीं बताऊँगा। अब अगला आ जाता है आपका टेंडा। तो टेंडा में जो आपको दो मिल जाते हैं, बेसिकली मैंने पूरे में सर्च कर लिया, मुझे सिर्फ दो ही मिले हैं टेंडा के, जिसमें कि ये जो है EPON पे वर्क करते हैं। तो ये दोनों जो है EPON ONU है, ये जो है दोनों ही विदाउट वाईफाई हैं। तो उनमें जो आपको लैन से ही वर्क करेगा, इसमें जो आपको अलग से राउटर लगाना पड़ेगा तो आपको जो है ये काम कर जाएगा। तो चलिए फिर आ जाते हैं अपने ऑप्टी लिंक। तो ऑप्टी लिंक में जो है मैंने दो प्रोडक्ट दे रखे हैं, दोनों की लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, और ये दोनों जो है EPON पे काम करते हैं। दोनों में ही जो आपको टीवी कनेक्शन भी मिल जाएगा, कैमरा सेटअप भी मिल जाएगा, ठीक है। तो टीपी लिंक पे आ जाए तो टीपी लिंक में जो आपको दिख रहा होगा एक राउटर है जो कि GPON पे काम करता है। टीपी लिंक में जो दोनों दो राउटर हैं दोनों ही जो है GPON पे काम करते हैं। तो ये जो है आप EPON पे यूज़ नहीं कर पाएंगे, तो GPON OLT पे ये काम करते हैं। जैसे ये भी है, ये भी जो है GPON OLT पे काम करता है। इसमें भी आपको जितनी भी पोर्ट्स हैं देख चाहिए, काफ़ी अच्छे हैं दोनों, ले सकते हैं आप। यूनिवे में आपको जो है GPON वाले भी मिल जाएंगे और ONTs भी मिल जाएंगे और ONUs मिल जाएंगे। तो दोनों आप इसकी वेबसाइट पे जो है देख सकते हैं, मैंने आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, देख लीजिएगा। तो ये जो है Syrotech का मिल जाएगा उसमें सिंगल एथरनेट वाला और दो एंटीना के साथ। इसका जो आपका मॉडल नंबर है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, तो आप इसका मॉडल नंबर यहाँ पे कॉपी कर लीजिए और आपको इंटरनेट पे या फिर ऑफलाइन आप मोड पे आप इसको ले सकते हैं। और एक और जो है Syrotech का जो कि सबसे बेस्ट है, जो कि मैं खुद यूज़ करता हूँ Syrotech का ये वाला, तो इसका जो मॉडल नंबर आपको ये मिल जाएगा। और इसमें जो आपको टेलीफोन पोर्ट और दो एथरनेट और वाईफाई, WPS setting, सारी सेटिंग मिलती है, ऑल इन वन है। ये हाइब्रिड है, दोनों पे काम करता है, पीछे वाला भी और ये वाले भी, दोनों EPON GPON ये दोनों पे ही काम करते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी आपको।
ये जो है डीबीसी टेक्नोलॉजी का है, ये जो है अपना ONU है जिसमें कि आपको वॉइस वाले ही मिल जाएगा। तो ये अपने EPON OLT पे आराम से काम कर जाएगा। तो हुआवे पे आ जाते हैं तो हुआवे का जो है GPON ONU है जो कि बेसिकली GPON OLT पे वर्क करेगा, तो इसको आप EPON पे यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो चलिए फिर देखते हैं आखिरी ONT जो कि अपनी लिस्ट में है, जो कि अपना नेटलिंक का है। तो नेटलिंक का जो सबसे बेस्ट रहेगा ये जो है हाइब्रिड ONT, आप इसको जो है EPON और GPON दोनों OLTs पे जो है वर्क कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से ये चलेगा और काफ़ी अच्छा है, ये काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिलती है, कोई दिक्कत नहीं आती, बिल्ड क्वालिटी भी सबसे बेस्ट है इसकी। तो चलिए आपको दिखा देते हैं इसके प्राइस वगैरह। तो ये आपको अट्ठाईस सौ रुपये में आराम से मिल जाएगा और सस्ता ही मिल जाएगा आपको, पच्चीस सौ या तेईस सौ के अंदर आराम से नेट पे भी मिल जाता है और आप ऑफलाइन लेंगे तो ऑफलाइन भी आपको ईजिली मिल जाएगा। तो बस यही कुछ ONTs थे और जो EPON GPON में काम करते हैं मैंने आपको पूरे बता दिए हैं। तो बस यही बताना था मुझे आपको नेटलिंक और अपना Syrotech के दोनों कंपैरिजन में, और कुछ नहीं है। बस thank you for watching my video, like and subscribe my channel. ऐसी वीडियो जो मेरे चैनल पे आती रहती हैं और मेरे चैनल को जो सब्सक्राइब करके जरूर रखें और लाइक करते रहें। तो आप जिसमें जो है लाइक ज़रूर करें और लाइक के बिना जो है आप जाना नहीं, और लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब करे बिना भी नहीं जाना, क्योंकि BSNL की जितनी भी वीडियो है इसी चैनल पे मिलेंगी आपको और, और आगे भी आपको जो है BSNL की काफ़ी वीडियो जो है इसमें मिलती रहेंगी। तो सब्सक्राइब करके रखें और जो मेरी प्लेलिस्ट वीडियो है उसको भी देख सकते हैं, मैंने कम से कम बीस वीडियो जो है डाल चुकी हैं BSNL के ऊपर, तो वो आप सारी देख लीजिए, आपको पूरे के पूरे डाउट जो है क्लियर हो जाएंगे, आपको कोई भी जानकारी आपकी अधूरी नहीं रह जाएगी। तो चलिए फिर आप देख लीजिए वो वीडियो जाके, और thank you for watching my video, like and subscribe, thank you.